आपको बता दें कि कॉंग्रेस के चिंतन शिवर को लेकर इस वक्त की बड़ी जानकारी सामने आ रही है तो बड़ी खबर राजनितिक कमेटी के मामलों से जुड़ी ये बड़ी खबर कॉंग्रेस की हार को लेकर उठे सवाल तो तमाम तरीके के सवाल चिंतन में आपर उठाये जा रहे हैं आपको बता दें कॉंग्रेस के चिंतन शिवर को लेकर इस वक्त की बड़ी जानकरी सामने आ रही है राजवितिक कमिटी के मामलों से जुड़ी बड़ी खबर है कॉंग्रेस की जो हार हुई है चुनावो में उसको लेकर तमाम तरीके के सवाल यहां पर उठाये जा रहे हैं आपको ये भी जान कर दिए थे कि किस तरीके से रोट में बनाना है आगे आने वाले चुनावों के लिए उस पर भी बाटशीत यहां पर की जा रही है तो उच्छ है अलग-अलग कमिटी बनाई है अलग-अलग मसलों पर बाचीत की जा रही है तो राजमितिक कमिटी की तरफ से तमाम तरीके के सवाल यहां पर उठा दिये गए हैं क्योंकि कॉंग्रेस जिस तरीके से हार का सामना कर रही थी तो ऐसे मैं उस पर भी सवाल उठे हैं तो इस वक्त की ये बड़ी कबर कॉंग्रेस के चिंतन शिवर का आज आखरी दिन है तीन दिन का कॉंग्रेस चिंतन शिवर चलना था आज आखरी दिन है आकरी दिन में सुनिया गांधी और राहूल गांधी के भाशन भी याँ पर देखने को मिलेंगे तो आपको बतारें कि कॉंग्रेस की हार को लेकर भी सवाल उठे है तो इस कबर पर जादा बेट के साथ हमारे समवराता इस पर शर्मा हमारे साथ जुड़ गया है तो तो तुमाम जो शे ख़े कमेटिया बनाए गए टी चिंसिंज कीवर के सबस्क्राइब के साथ में उसकी जो रिकमेंडेशन है उस पर अंतिम महर आज कॉंग्रेस की कमेटी जो है लगाते भी नज़र आएगी लेकिन समसे पहले जन्ता टीवी के दर्शकों ने देखा कि किस तरीके से हमने सबसे बड़ी ख़बर जो है दिये कि EVM को लेकर यह जो मतला है वो Congress Working Committee की बैठक में उस्ता हुआ नजर आया है राजनितिक कमेटी की जो पारलों की जो कमेटी थी उसमें EVM का मसला जो उठाया गया और उसमें साफ़ों पर एक प्रेजेंटेशन भी जी गए जिसमें बताया गया कि EVM को हैक भी जो है किया जा सकता है और मंद्यपरदेश के जो पूर्ग मुखे मंतरी हैं कमलनाथ उनकी तरफ से यह जो मसला है वो उठाया गया हम देख रहें कि उन्होंने ये भी कहा कमलनाथ की तरफ से आखी लगातार कॉंग्रेश सा जो हर भर्षक प्रयाज जो है करती वी नजर आ रही है एंटी इंकमबेंसी जो है आखे अंदर सरकार के खिलाब देखने को बिल्टी में नजर आती है लेकिन उसके बावजूद कॉंग्रेश की हार हो रही है हार नहीं बल्कि बुरी तरह हार हो रही है और इसी तंदर में आज जो EVM का मतला है वो आज जो है जो राज़नी कमीटी की बैठक्टी उसमें उटता है नजर आता है बिल्कुल क्यों कि सपर्च देखिए आज आज आखरी दिन है चिंतन शिवर का तो हैसे में और क्या कुछ देखने को मिल सकता है देखे अगर आज आखरी दिन की बात करते हैं तो जो अलग-अलग मतोदे तैयार किये गए हैं कमीटी इसकी तरफ से मतलन क्रिशी कमीटी की तरफ से एक आज आज आए कि MSP कानूनी गैरंटी मिले उसको लेकर किस तरीके से कॉंग्रेस वेया के बढ़ती भी नज़रा सकती हैं संगंछन में कई बढ़ बद्लाव नज़रा सकते हैं एक जो आप होती हैं किस इस को लेकर हो सकता है कि तीन साल का कारेकाल हो पांस नचाल का कारेकाल हो इसके अलावा ऐक जो परिवार एक टिकट शित की बास कि आ ग raw कोग किया जाए जाए या एक बहुशी एक पद की अगर बात की जाए उसको क्या कंशीडर यहां पर किया जा सकता है तो ऐसे कई सारे मसले जो है वो आज कांगरेट वरकिंग कमेटी की बैसक जो है उसमें जो है फाइनलाइज होते वे नजर आएंगे अलाकि एक जो परिवार और एक टिकट वाली बात है वो पुश्किल कही ना कई देखने को मिलता हूँ नजर आता है क्योंकि कई सारे ऐसे नेता हैं जिनका अपने अपने छेतर में होल्ड देखने को मिलता है और उसके साथ-साथ उनके जो परिवार के सदस्थे हैं वो आज वे चुनाव लड़ते वे नजर आते हैं ऐसे में कई मायनों में 2024 के संदर में कॉंग्रेस किस तरीके से खुद को मचबूत करते वे बड़े निर्ने ले सकती है आज काफी महरकून दिन रहेगा काफी महरकून दिन रहेगा कॉंग्रेस मांग भी करने वाली आने वाले समय मैं आपको ये भी जानकारी दे दे कि चुनाव EVM से नहीं मतपत्र से हो कॉंग्रेस ने इस बात का जिकर किया है कि EVM से नहीं जो आने वाले चुनाव है वो मतपत्र से किये जाएं तो कॉंग्रेस के चिंतन शिवर को लेकर इस वक्त की ये बड़ी ख़बा है तो EVM का मसला भी चिंतन शिवर में उठा है आज आपको बता दें कि आज ये चिंतन शिवर का आखरी दिन है तीन दिन चिंतन शिवर चलना था ऐसे मैं लगातार कई मुद्व पर बाचीत की गई है पार्टी को किस तरीके से आगे बढ़ाना है क्या रोड मैप 2024 के लिए तयार करना है किस तरीके से आने वाले समय में परिस्थितियों को आगे लेकर जाना है तमाम मुद्व पर बाचीत हुए आपको ये भी जानकारी देने कि छे कमीटी अलग-अलग विवा के लिए बनाई कई थी चाहे मों किसान हो, यूथ हो या अलग-अलग छेतरों में तो ऐसे मैं लगातार कॉंग्रेस का चिंतरिन शिवर का जाकरी देने और कमेटी उने भी तमाम सवार उठाए है